हाई फ्रेंड्स वेलकम बेक टू अपडेट यॉरसल्फ यह आए अधियों टेटेट वी आ गूंग टू डिसकर्स सम् कीवर्ड शॉर्टकट्स की तो सबसे पहले हमारी जो की है वह है कंट्रोल प्लस सी या फिर कंट्रोल प्लस इंसर्ट यह दोनों की का यूज एक ही होता है यह शॉर्टकट की इससों होती है वो कुच की का क्म्बीनेशन होता है जिसे हमारा काम बहुत असं हो जाता है कंट्रोल प्लस सी या आपंट्रोल प्लस इंसर्ट से आप selected text या highlighted text को कॉपी कर सकते हैं और यह copy क्या-क्या material आपका clipboard में जाके save हो जाता है जिसे आप कहीं पर बात में use कर सकते हैं and जो second one है वो है control plus B या फिर shift plus insert यह दोनों ही की combination आपके copy text को paste करने के लिए use किये जाते हैं यानि आपने control plus C या control plus insert से जो भी text को highlighted text को select किया था उस copy text को आपको अगर कभी use करना है तो आप control plus B यह shift plus insert का use कर सकते हैं and third one है control plus Z या control plus Y यह दोनों ही अलाग-अला की combination है उनका use अलाग होता है control plus Z का use होता है undo के लिए जबकि control plus Y का use होता है redo के लिए जैसे आप कुछ text select कर चुके हैं और आपने उसे delete कर दिया है लेकिन आप यह गलती से delete हुआ और आप चाहते हैं कि वह वापस से उसी place पर आ जाए तो आप control plus Z का use करेंगी जिससे वह undo हो जाए ओके अब control plus backspace की control plus backspace की का use जब क्या जाता है जब हमारे द्वारा type किसी word या letter को delete करना है आप यह delete करना है तो आप delete button से भी कर सकते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है delete button से हमें जिसे पूरा word है एक है किसी का नाम शाली नहीं तो हमें बार बार उसे एक एक letter डिलीट करना पड़ेगा डिलीट बटर उतनी बार प्रेस करेगा परन्तु control plus backspace से वह पूरा word एक साथ डिलीट हो जाता है इसके बाद आता है control plus is जब आप किसी document पर काम कर रहे होते हैं और उसे आप सेब करना चाहते है आप काम खतम हो जाते है आप उस फाइल को सेब करना चाहते तो आप control plus is का यूज कर सकते हैं इससे वह फाइल सेब हो जाती है and next one है control plus x का यूज कोई भी selected या highlighted text को बहाँ से delete करके कहीं और यूज करने के लिए किया जाता है अगर आपने delete बटन से किसी भी चीज को delete किया तो आप उसे फिर कहीं और जाके प्रेस्ट नहीं कर सकते हैं जबकि control plus x का यूज होता है आपने अगर कोई item delete कर दिया है cut कर दिया है तो उसे आप अपने उसी डोकुमेंट में यह दूसरी डोकुमेंट में यूज कर सकते तो फ्रेंट्स यह थी आज के लिए कुछ shortcuts की अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे like कीजिए subscribe कीजिए share कीजिए thank you friends